त्योहारों के सीजन में ट्रेनों में भारी भीड की संभावना को देखते हुए रेलवे ने यात्रियों की सुविधा के लिए कई महत्वपूर्ण बदलाव किये हैं। आगामी त्योहारों में यात्रियों को आसान और सुगम यात्रा की सुविधा देने के लिए रेलवे ने कई स्पेशल ट्रेनों की परिचालन अवधी बढ़ाने का फैसला किया है. इन ट्रेनों को अब फेस्टिवल स्पेशल के तौर पर चलाया जाएगा. क्योहारों की भीड को ध्यान में रखते हुए पाटले पुत्र और गया के बीद चलने वाली पैसेंजर स्पेशल ट्रेनों के परिचालन में 92 ट्रिप का विस्तार किया गया है गाड़ी संख्या 05553 और 05554 को अब 1 अक्टूबर से 31 दिसंबर तक प्रति दिन चलाया जाएगा ये ट्रेनें पाटले पुत्र से 10.30 बजे चलकर 14.00 बजे गया पहुचेंगी और वापसी में गया से 14.45 बजे चलकर 18.25 बजे पाटले पुत्र पहुचेंगी इन ट्रेनों का समय और ठहराव पूर्ववत रहेगा इसके साथ ही 27 अगस से हटिया पटना हटिया एक्सप्रेस में भी बड़ा बदलाव किया गया है अब इस ट्रेन का ठहराव बंशीपूर स्टेशन पर भी होगा गाड़ी संख्या 18.621 पटना हटिया एक्सप्रेस 18.31 बजे बंशीपूर पहुचेगी और 18.3 बजे आगे के लिए खुलेगी वहीं, गाडी संख्या 18,622 हट्या पटना एक्स्प्रेस 08.51 बजे बंशीपुर पहुचेगी और 08.53 बजे आगे के लिए प्रस्थान करेगी साथ ही, 27 अगस्त से पटना जाजा मेमू पैसेंजर ट्रेन महेशलिटा हाल्ट पर 18.47 बजे, बासूचक हाल्ट पर 19.06 बजे और कुंदर हाल्ट पर 19.09 बजे ठहरेगी यह ट्रेन प्रत्येख छाल्ट पर एक मिनिट के लिए रुकेगी और फिर आगे के लिए प्रस्थान करेगी इन परिवर्टनों से त्योहारों के दोरान यात्रियों को राहत मिलेगी और यात्रा अधिक सुविधाजन्ख होगी यात्रियों को सलाह दी जाती है कि वे अपनी यात्रा की योजना बनाते समय इन परिवर्तनों का ध्यान रखे और समय पर स्टेशन पर पहुँचे लोकल 18 के लिए पटना से सचिदानन्द की रिपोर्ट